हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम Marathi का सेकंड चैप्टर करने वाले हैं जिसका नाम है Hattiche Chaturye। ये एक चित्र कथा है, मतलब पिक्चर स्टोरी है एक, जिसमें हमें पिक्चर्स को देखकर, मतलब तस्वीरों को देखकर कहानी बतानी होती है, ठीक है। तो बच्चों देखो, पहले मैं आपको ये एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। और ये जो आपको swadhyay में जो भी क्वेश्चन ये सब दिए गए हैं, ये और यहाँ पे सब जो दिया गया है सब हम करेंगे इस वीडियो में, ठीक है। आप वीडियो तो आ, आप वीडियो को आखिरी तक देखो, आपको सब मिल जाएगा, ओके। अ, लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दिए, अगर आप नहीं देखो तो देख लो। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको पांचवी क्लास के सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। चलो अभी स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे क्या है, Hattiche Chaturye। हत्ती मतलब क्या होता है बच्चों? एलिफेंट, हाथी। देखो इसको हम हिंदी में हाथी बोलते हैं। चातुर्य मतलब क्या है? चतुराई, या तो आप बोल सकते हो चालाकी, ठीक है, मतलब हाथी की चालाकी, ठीक है। देखते हैं अभी क्या है। पहा एका वाचा। पहा मतलब क्या होता है बच्चों? देखो। एका मतलब सुनो, वा-, वाचा मतलब पढ़ो, ठीक है। मतलब, अ, मतलब क्या हुआ, आप देखो, सुनो और पढ़ो, ठीक है। अब देखो यहां पे आपको क्या है, पहले हम ये देख लेते हैं क्या है। पहले, पहले देखो आपको मुले, मुले मतलब क्या होता है? बच्चे। यहाँ पे देखो बच्चे लोग खेल रहे हैं वो। फुटबॉल, फुटबॉल मतलब क्या, जो जिससे हम खेलते हैं फुटबॉल, जो गेंद रहता है वो, ठीक है। ससे, ससे मतलब क्या, खरगोश, ठीक है, जिसको हम इंग्लिश में रैबिट बोलते हैं। यहाँ पे क्या खड्डा, खड्डा मतलब क्या होता है, होल जो रहता है, ठीक है, जिसको हम इंग्लिश में पिट बोलते हैं, ओके। ऐसे रास्ते पे आप खड्डे देखोगे वो। फड़ी, फड़ी मतलब क्या होता है, लकड़ी का एक टुकड़ा। देखो ये लकड़ी का टुकड़ा है, इसे हम बोलते हैं। ये है हत्ती, हत्ती मतलब क्या, एलिफेंट, जिसको हम हिंदी में हाथी बोलते हैं, ओके। अब देखो बच्चों, अब यहाँ पे आपको है क्या, यहाँ पे देखो आपको पहा सांगा मतलब देखो और बताओ, ठीक है। तो देखो बच्चों ये पिक्चर्स आपको दी गई है। यहाँ पे देखो बच्चे लोग फुटबॉल खेल रहे हैं, यहाँ पे अब खरगोश लोग खेल रहे हैं। ये देखो खर-, खरगोश लोग अभी गड्ढे में देख रहे हैं। अब यहाँ पे देखो शायद फुटबॉल इनका गड्ढे में चला गया है। अब यहाँ पे देखो लोग लकड़ी डाले, फिर हाथी आया, हाथी ने पानी डाला, और ये यहाँ पे आपको कंप्लीट करना है पिक्चर को। तो इसमें देखो बच्चों हम स्टोरी बताएंगे पिक्चर को देखकर, और यहाँ पे जो हमें कंप्लीट करना है वो भी हम करेंगे, ओके। तो मैं आपको बताता हूँ, मैं आपके लिए ये सब लिख के रखा हूँ, ओके। आप चाहिए तो आप पेंसिल और बुक लेके बैठे और आप भी लिख लो, और हम स्टोरी भी साथ साथ में देखते चलेंगे, ओके। तो चलो मैं भी, मैं अभी आपको दूसरी स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ, हम स्टार्ट करते हैं वहां पे। देखो बच्चों यहाँ पे आपको देखो मैंने आपको दिखाने के लिए लिख के रखा है सब।
आप पेंसिल और बुक लेकर बैठ जाओ, अगर आप चाहो तो आप लिख सकते हो। तो देखो बच्चों, यहाँ पे क्या है, पहली पिक्चर जो आपको दी हुई है टेक्स्ट बुक में, देखो यहाँ पे बच्चे लोग फुटबॉल खेल रहे हैं। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, मैदानात मुले फुटबॉल खेळत आहेत। मैदानात मतलब क्या बच्चों, मैदान में, ठीक है। मुले मतलब क्या, बच्चे, फुटबॉल मतलब क्या, गेंद, ये देखो ये फुटबॉल है। खेळत मतलब खेलना। क्या यहाँ पे बोला है कि मैदान में बच्चे लोग फुटबॉल खेल रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो, देखो ये दो बच्चे एक बच्ची है, सब लोग मिलकर फुटबॉल खेल रहे हैं। तीन ससे लांबून त्यांच्या खेळ, त्यांच्या खेळ पाहत आहेत। ससे मतलब क्या होता है बच्चों, ससे मतलब होता है खरगोश, जिसको हम इंग्लिश में रैबिट बोलते हैं। लांबून मतलब दूर, त्यांच्या मतलब उनका, खेळ मतलब क्या, खेल, पाहत मतलब देखना। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि तीन खरगोश दूर खड़े होकर इन बच्चों का खेल देख रहे हैं। यहाँ पे देखो आप देख सकते हो, यहाँ पे देखो तीन खरगोश है दूर आपको दिख रहे हैं। वही बोला है कि ये तीन खरगोश वहां से इन बच्चों का खेल देख रहे हैं। ओके, अब चलते हैं हम सेकंड पिक्चर की तरफ, सेकंड तस्वीर की तरफ। ये देखो, अब सेकंड तस्वीर में आप देखोगे यहाँ पे अभी रैबिट लोग फुटबॉल खेल रहे हैं, मतलब खरगोश लोग। अब देखो यहाँ पे क्या है, मुले निघून गेली। मुले मतलब कौन, बच्चे, निघून मतलब आप बोल सकते हो निकलना, ठीक है, जाना। तो अब यहाँ पे क्या बोले कि बच्चे वहां से चले गए। आता ससे फुटबॉल खेळू लागले। आता मतलब क्या, अभी, ससे मतलब क्या बच्चों, रैबिट, खरगोश, ठीक है। फुटबॉल मतलब गेंद, ठीक है। खेळू मतलब खेलना। क्या बोल रहे हैं अभी कि अब जो रैबिट थे, जो खरगोश, वो फुटबॉल खेलने लगे हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे देखो बच्चे लोग जा रहे हैं, वहां से चले गए हैं। अब तीनों जो रैबिट है वो मिलकर अब फुटबॉल खेल रहे हैं, बच्चे लोग अपना फुटबॉल छोड़कर चले गए हैं। ओके, अब आगे वाली तस्वीर पर हम चलते हैं। ये देखो अभी आपको थर्ड तस्वीर में क्या दिया गया है बच्चों, देखो थर्ड में है आपको खेळता खेळता फुटबॉल एका खड्ड्यात पडला। खेळता खेळता मतलब खेलते खेलते, खड्ड्यात मतलब क्या बच्चों, एक गड्ढे में, गड्ढा, ठीक है। पडला मतलब आप बोल सकते हो गिरना। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि खेलते खेलते जो फुटबॉल था वो एक गड्ढे में गिर गया। यहाँ पे आप देख सकते हो तीनों खरगोश लोग मिलकर एक गड्ढे में देख रहे हैं, इसी में इनका फुटबॉल चला गया है, ठीक है। अब क्या, आता काय करावे ते सशांना कळेना। आता मतलब अभी, काय करावे मतलब क्या करना है, सशाना मतलब रैबिट, सशाना मतलब रैबिट को, कळेना मतलब समझ में नहीं आना। क्या यहाँ पे बोला है कि अब क्या करना है ये उन खरगोश बेचारों को समझ में नहीं आ रहा था, ठीक है। अब देखो सब कंफ्यूज खड़े हैं, क्या करना है कुछ समझ नहीं पा रहे हैं। आगे देखते हैं। सशांना एक लाकडाची फळी मिळाली। सशाना मतलब क्या बच्चों, रैबिट को, खरगोश को, आ, फड़ी मतलब क्या, लकड़ी का टुकड़ा, मिळाली मतलब मिलना। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो रैबिट्स थे, जो खरगोश थे, इन लोगों को एक लकड़ी का टुकड़ा मिला। यहाँ पे आप देख सकते हो, देखो ये लकड़ी का टुकड़ा इनके हाथ में है। त्यांनी ती खड्ड्यात घालून बॉल काढण्याचा प्रयत्न केला।
त्यानी मतलब क्या बच्चों, आप बोल सकते हो वो, खड्ड्यात मतलब क्या, गड्ढे में, ठीक है, बॉल मतलब गेंद, काढण्याचा मतलब निकालना, प्रयत्न मतलब कोशिश। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि उन लोगों ने, उन तीनों खरगोश ने उस लकड़ी के टुकड़े को गड्ढे में डालकर फुटबॉल को बाहर निकालने की कोशिश की, ठीक है। आगे देखते हैं। अब देखो आपको आगे की तस्वीर में क्या है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको क्या है, तिथे एक हत्ती आला। तिथे मतलब बच्चों वहाँ, हत्ती मतलब क्या, हाथी, आला मतलब आना। क्या बोल रहे हैं अभी कि वहाँ पर एक हाथी आया। देखो आप देख सकते हो यहाँ पर एक हाथी आ गया। त्याने सोंडेतले पाणी खड्ड्यात ओतले। त्याने मतलब क्या बच्चों, अब उसने सोंडेतले मतलब सूंड में, जो हाथी की सूंड रहती है वो, पानी मतलब पानी, खड्ड्यात मतलब गड्ढे में, ओतले मतलब आप बोल सकते हो डालना, ठीक है। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि जो हाथी था उससे अपनी सूंड से गड्ढे में पानी डाला। ससे आश्चर्याने बघत होते। ससे मतलब क्या बच्चों, खरगोश, आश्चर्याने मतलब एकदम हक्का बक्कर होकर, ठीक है, बघत होते मतलब दे, देखना। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो खरगोश थे वो एक एकदम आश्चर्यचकित होकर हक्का बक्कर हो हक्का बक्का होकर देख रहे थे हाथी को कि हाथी क्या कर रहा है। ओके, आगे देखते हैं। अब देखो ये तस्वीर है जो आपको फिल करना है, जहाँ पे आपको कुछ भी नहीं दिया हुआ है वहाँ पे ये वाली तस्वीर आएगी। ओके, अब देखते हैं इसमें हमें क्या है, खड्डा पाण्याने भरला। खड्डा मतलब क्या बच्चों, गड्ढा, पाण्याने मतलब पानी से, भरला मतलब भरना। क्या बोले कि अब गड्ढा पानी से भर गया, क्योंकि देखो ये हाथी जो था उसने अपनी सूंड से गड्ढे में पानी भरा, तो पूरा गड्ढा एकदम पानी से भर गया। ओके, फुटबॉल पाण्यावर तरंगायला लागला। पाण्यावर मतलब क्या बच्चों, पानी में, तरंगायला मतलब तैरना। क्या बोले कि जो फुटबॉल था वो पानी में अब तैरने लगा। सशाना फुटबॉल मिळाला। सशाना मतलब क्या बच्चों, रैबिट्स, मतलब खरगोश को, मिळाला मतलब मिलना। क्या बोला यहाँ पे कि जो खरगोश थे उन लोगों को फुटबॉल मिल गया। त्यांना आनंद झाला। त्यांना मतलब उनको, आनंद मतलब क्या बच्चों, खुशी। क्या बोले कि उनको बहुत खुशी हुई। त्यांनी हत्तीचे आभार मानले। त्यांनी मतलब क्या बोल सकते हो बच्चों, वो, ठीक है, या तो उन्होंने, हत्तीचे मतलब हाथी का, आभार मतलब क्या बच्चों, एहसान। क्या बोले कि उन लोगों ने हाथी का एहसान माना, या बोल सकते हो हाथी का शुक्रिया किया। यहाँ पे देखो कितने खुश हो रहे हैं, उनको फुटबॉल मिल गया। क्या हुआ था बच्चों, देखो ये फुटबॉल जो था ये पानी के गड्ढे के अंदर था, तब जब हाथी ने पूरा पानी भर दिया तो वो फुटबॉल तैरते हुए पानी के साथ गड्ढे से ऊपर आ गया, तब इन्होंने अपना फुटबॉल ले लिया। ओके, अब देखो बच्चों हम स्वाध्याय की तरफ चलते हैं, ठीक है। हमें स्वाध्याय में देखो, ये देखो ये स्वाध्याय हमारा है, इसमें हमें क्या दिया गया है, पहला पहला है आपको प्रश्न वन क्या है, सुरुवातील दिलेल्या चित्राखाली नावे सांगा। मतलब क्या बोला आपको कि जो स्टार्टिंग में, जो शुरू में आपको तस्वीर दी गई है उ-, उनके नाम बताओ, ठीक है। तो देखो बच्चों, ये तस्वीर जो है इनमें से आपको नाम बतानी है, सिर्फ आपको लि-, इसमें से लिखना है, ओके। चले, चलो हम लिखते हैं उत्तर में क्या है, मुले, फुटबॉल, ससे, खड्डा, फड़ी, हत्ती। मुले मतलब बच्चे, फुटबॉल मतलब गेंद, ससे मतलब खरगोश, खड्डा मतलब गड्ढा, फड़ी मतलब लकड़ी का टुकड़ा, हत्ती मतलब हाथी। ये आपको लिखना है, ठीक है। अब देखो सेकंड में क्या है, सेकंड में आपको प्रत्येक चित्रात काय काय दिसते ते सांगा। मतलब हर एक जो तस्वीर है उसमें आपको क्या क्या दिख रहा है वो बताओ। तो बच्चों ये जो सेकंड वाला है ना, ये यही है जो अब-, अभी हमने ऊपर ये सब किया था ना, इसमें यही सब आपको करना है, ठीक है। हर पिक्चर, हर जो तस्वीर है उसको एक्सप्लेन करना है बस, और आपको कुछ नहीं करना है, ओके। तो ये हमने पहले से ही कर लिया है प्रश्न टू। अब थर्ड में चलते हैं। थर्ड में क्या है, चित्रे पाहा कोणते सांगा। मतलब क्या बोला आपको कि जो चित्र है, जो तस्वीर है वो देखो और कोई किसने ये, अ, कहा वो बताओ, ठीक है। पहला क्या है देखो, खड्ड्यातील फुटबॉल काढण्यासाठी प्रयत्न करणारे, मतलब कि, अ, जो गड्ढे में फुटबॉल गिर गया था उसको निकालने की कोशिश कौन कर रहा था बच्चों, ससे मतलब खरगोश, ठीक है, खरगोश कर रहे थे। गड्ढे से फुटबॉल लंग-, निकालने की कोशिश कौन लोग कर रहे थे, खरगोश लोग। अब सेकंड क्या है देखो, सशाना मदद करणार, खरगोश लोग की मदद किया, किसने किया, बिल्कुल सही, हाथी ने किया, तो आप लिखोगे हत्ती, ठीक है। अभी देखो आपको अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन फोर्थ में आपको गोष्टीत शेवटी काय झाले असेल ते कल्पना करून सांगा व रिकाम्या चौकटी चित्र काढा। क्या बोल रहे हैं कि जो कहानी ये है इसमें क्या हुआ होगा, ये जो चित्रकथा है इसमें क्या हुआ होगा वो आपको सोचना है, कल्पना करना है, और जो एक आखिरी में जो आपको तस्वीर नहीं दी गई है, जो पिक्चर नहीं दी गई है, उसको आपको फिल करना है, उसमें आपको एक ड्राइंग बनानी है, ओके। तो देखो बच्चों, ये हमने पहले से ये भी कर लिया है, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार करा देता हूँ। यहाँ पे देखो आपको क्या करना है, आपको ये ऐसी ड्राइंग बनाना है, ठीक है। ये ऐसे करने के बाद आपको वहाँ पे लिख देना है, क्या लिखना है, खड्डा पाण्याने भरला, मतलब जो ये गड्ढा था वो पानी से भरा। फुटबॉल पाण्यावर, अ, तरंगायला लागला, फुटबॉल पानी में तैरने लगा, ठीक है। सशाना फुटबॉल मिळाला, त्यांना आनंद झाला, मतलब खरगोश लोग को फुटबॉल मिल गया और उन्हें बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई। त्यांनी हत्तीचे आभार मानले और उन लोगों ने हाथी का शुक्रिया अदा किया। तो देखो ये क्वेश्चन में आपको यही करना है, बताना है कि आखिरी में क्या हुआ होगा। तो ये हुआ आखिरी में, ठीक है। हाथी ने इन लोगों की मदद की फुटबॉल निकालने में और एक खरगोश लोग ने हाथी का शुक्रिया अदा किया, ओके।
अभी देखो बच्चों प्रश्न फाइव में क्या है आपको, सर्व चित्रे पाहा व गोष्ट सांगा। क्या बोला यहाँ पे कि हर एक पिक्चर को, तस्वीर को देखो और कहानी बताओ। वो तो हमने पहले ही कर लिया है बच्चों, हर एक तस्वीर को देखकर हमने कहानी बना दिया है, ठीक है। ये वही वापस क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, हमने कर लिया पहले से ही, ओके। अब देखो प्रश्न सिक्स में क्या आपको, घा ठा था पा या अक्षरापासून चित्रे तयार केली आहेत, त्यांचे निरीक्षण करा, यासारख्या इतर अक्षरापासून तुम्हाला वेगळी चित्रे काढता येतील, कल्पना करा आणि चित्रे काढा। देखो बच्चों ये क्वेश्चन में क्या आपको बोला गया है कि ये सब जो तस्वीर है, पिक्चर्स है, इनको शब्द को इस्तेमाल करके, यूज़ करके बनाया गया है। आप इन्हें अच्छे से देखो, ऑब्जर्व करो और ऐसे ही आप अपने कल्पना कर कर सोच के ऐसे ही और आप बनाओ, ठीक है बच्चों। तो देखो बच्चों ये आपको मैं होमवर्क में दे देता हूँ, ओके। आप ये करो, ये आपको एग्जाम में नहीं आएगा, आप बस इसे कर लो, ठीक है। ऐसे ही आप भी तस्वीर बनाओ शब्दों का इस्तेमाल करते हुए, ठीक है, लेटर्स का। आगे देखते हैं, अभी देखो आगे आपको क्या दिया हुआ है। अब देखो हमें जो लास्ट प्रश्न है क्या है, आप हमें यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमें दिया गया है शब्द ओळखा वा कार्डवर लिहा। बोल रहे हैं कि ये जो शब्द है इन्हें आप पहचानो और इसे यहाँ पे आप लिखो। ये जो कार्ड आपको दिया गया है, देखो पहला क्या है आपको, हम यहाँ पे लिखते हुए चलते हैं। देखो पहले आपको लिख देना, देखो वेगड़ा, ऊपर से देखो वेगड़ा, तो हम पहले देखो हम लिख देते हैं, पहले हम लिख देते हैं बगड़ा। देखो ये कैसे है बगड़ा, यहाँ पे हम बगड़ा लिख दिए। उसके बाद देखो वेगड़ा, यहाँ पे हम वेगड़ा लिख दिए, ओके। उसके आगे देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है गाजर, तो यहाँ पे हम गाजर लिख देंगे। फिर है आपको मांजर, यहाँ पे हम मांजर लिख देंगे। उसके बाद देखो आपको है यहाँ पे तगर, यहाँ पे हम तगर लिख देंगे। और यहाँ पे है मगर, यहाँ पे हम मगर लिख देंगे। उसके बाद देखो आपको यहाँ पे भड़क, तो हम यहाँ पे भड़क लिख देंगे। और यहाँ पे आपको कड़क, यहाँ पे हम कड़क लिख देंगे, ओके। आगे देखते हैं, आगे देखो अभी आपको क्या है, यहाँ पे आपको है कमान, तो हम यहाँ पे कमान लिख देंगे। यहाँ पे आपको सामान, तो हम यहाँ पे सामान लिख देंगे। अब यहाँ पे देखो क्या है आपको, यहाँ पे आपको फटा, फुटाड़ा, तो हम यहाँ पे फुटाड़ा लिख देंगे। यहाँ पे आपको है वटाड़ा, तो हम यहाँ पे वटाड़ा लिख देंगे। अब देखो यहाँ पे आपको है प्रकाश, तो हम यहाँ पे प्रकाश लिख देंगे। यहाँ पे आपको आकाश, यहाँ पे हम आकाश लिख देंगे। उसके बाद देखो यहाँ पे आपको तुटके, तो यहाँ पे हो जाएगा तुटके। यहाँ पे है फाटका, फाटके, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका फाटके, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है, ये चित्रकथा हमारी कंप्लीट हो गई है, ठीक है। अभी अगले वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर, नेक्स्ट चैप्टर दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर रखो, रखो ताकि आपको अगला वीडियो भी मिले, ओके। आप इस चैप्टर को अच्छे से कर लो, तब तक गुड बाय। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो आप उस, इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.